सिद्धेश और श्वेता हनीमून के लिए बाली जाते हैं। दोनों लोकल मार्केट से एक बहुत ही मीठा तरबूज लेके आते हैं। दोनों बीच पे बैठ के तरबूज खा रहे होते हैं। तरबूज बहुत ही मीठा था। दोनों ने बराबर 4 और 4 टुकड़े खाए। कुछ देर बाद अचानक सिद्धेश की मौत हो जाती है। टेस्ट में पता चलता है कि सिद्धेश की मौत जहर खाने से हुई है। पर सिद्धेश और श्वेता दोनों ने तो सेम तरबूज खाया, फिर सिर्फ सिद्धेश की मौत कैसे हुई? ऐसा कैसे हो सकता है? क्या आप सोच के बता सकते हैं? ध्यान से सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो श्वेता ने तरबूज के बीज नहीं खाए, लेकिन सिद्धेश ने खा लिए। जहर बीज में था, उस वजह से सिद्धेश की मौत हो गई थी। चलिए अगली पहेली देखते हैं। मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा लॉजिकल गेम बनाया है, the 4 digit code. इसमें आपको रूम को ध्यान से देखना है और 4 डिजिट पता करने हैं रूम का दरवाजा ओपन करने के लिए। क्या आप इस रूम को ध्यान से देख के बता सकते हैं रूम से बाहर आने के लिए 4 डिजिट का कोड क्या होगा? ध्यान से सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो डोर के ऊपर तकिया, चेयर, लाइट और सोफा बना हुआ है। रूम में 4 तकिए हैं, 2 चेयर है, 3 लाइट है और एक सोफा है। तो इसी ऑर्डर में कोड हो जाएगा 4231। ऐसे और मजेदार डोर सॉल्व करने के लिए जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए the 4 digit code game. iPhone और Android दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। शालिनी के बुटीक से एक बहुत ही एक्सपेंसिव फर कोट चोरी हो जाता है। उसकी बुटीक का लॉक भी नहीं टूटा हुआ था, मतलब चोर के पास चाबी होगी। चोर को ढूंढने के लिए शालिनी पुलिस को बुलाती है। पुलिस को शालिनी बताती है कि सिर्फ 3 लोगों के पास ही चाबी है। पुलिस तीनों से पूछताछ करती है। रोहिणी, मैं तो मेरे बॉयफ्रेंड के साथ थी और मैं फर भी नहीं पहनती, तो मुझे कुछ नहीं पता है। राधा, मैं शालिनी जी के बुटीक में 10 साल से काम करती हूँ, मैं ऐसा कभी नहीं कर सकती। कृष्णा, मैं तो बुटीक में कभी नहीं जाती, मुझे तो फर से ही एलर्जी है। क्या आप तीनों की बातों को सुन के बता सकते हैं चोर कौन है और कौन झूठ बोल रहा है? ध्यान से सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए।
चलिए इसका आंसर देखते हैं। कृष्णा ने कहा कि उसको फर से एलर्जी है, फिर उसके पास बिल्ली कैसे हो सकती है? मतलब वो झूठ बोल रही है, उसी ने चोरी की है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं ये भारत का कौन सा शहर है। ध्यान से देखिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। और इसका सही जवाब है आग प्लस रा, आगरा। चलिए अगली पहेली देखते हैं। ऐसी कौन सी जगह है जहां सड़क है लेकिन गाड़ी नहीं है, जंगल है पर पेड़ नहीं है, शहर है लेकिन घर नहीं है? क्या आप सोच के बता सकते हैं इस पहेली का जवाब क्या होगा? आपका आंसर कमेंट कीजिए। और इसका सही जवाब है नक्शा, मैप। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इन 6 पिक्चर्स को ध्यान से देखिए और बताएं इनमें कौन सा ऑड वन आउट है, मतलब बाकियों से अलग है। ए, बी, सी, डी, ई या एफ। आपका आंसर कमेंट कीजिए। और इसका सही जवाब है ई। उसका क्रीम देखिए बाकियों से अलग है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। अब बताएं इन 6 बेर में से कौन सा बेर सबसे अलग है? आपका आंसर कमेंट कीजिए। बेर एफ बाकियों से अलग है, उसके हाथ में बास्केट नहीं है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देख लीजिए। अब इन शैडोज को देखिए और बताएं कौन सा शैडो इस पिक्चर का है। ध्यान से देखिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। और इसका सही जवाब है शैडो बी। शैडो ए में बाल नहीं है, शैडो सी का एक ईयर मिसिंग है और शैडो डी का हाथ देखिए कितना पतला है। तो सही जवाब हो गया बी। अब इस पिक्चर को ध्यान से देख लीजिए। अब बताएं इस पिक्चर का असली शैडो कौन सा है? ए, बी, सी या डी? आपका आंसर कमेंट कीजिए।
चलिए इसका आंसर देखते हैं। बी को पूंछ नहीं है, ए बहुत मोटा है, डी की पूंछ बहुत लंबी है, तो इसका सही जवाब हो गया सी। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देख लीजिए। अब इन शैडोज को ध्यान से देखिए और बताएं इस पिक्चर का असली शैडो कौन सा है, ए, बी, सी या डी। आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। डी को पूंछ नहीं है, सी को पैर नहीं है, बी का साइज बहुत बड़ा है, तो असली शैडो हो गई ए। चलिए अगली पहेली देखते हैं। दो जानी दुश्मन लखन और आकाश एक दिन बीच पे मिलते हैं। दोनों झगड़ा करते रहते हैं, तभी उनके बीच एक जिनी आ जाता है। जिनी बोलता है, आकाश मैं तुम्हें 3 विश देता हूं और लखन तुम्हें 1 विश देता हूं, मांगो क्या चाहिए तुम लोगों को। पहले लखन की बारी थी। लखन ने समझदारी दिखाई और बोला, जो भी आकाश को दोगे उसका दोगुना मुझे देना। अब आकाश पहली विश मांगता है, मुझे एक पैसों से भरा बैग चाहिए। जीनी पैसों का भरा एक बैग आकाश को दे देता है, तो लखन को 2 बैग्स मिल जाते हैं। दूसरी विश में आकाश एक हेलीकॉप्टर मांगता है, तो लखन को 2 हेलीकॉप्टर मिल जाते हैं। आकाश तीसरी और आखिरी विश जैसे ही मांगता है, लखन मर जाता है। कैसे? ऐसा क्या मांगा आकाश ने? क्या थी आकाश की तीसरी विश? क्या आप बता सकते हैं? आंसर देखने से पहले आपका आंसर जरूर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आकाश ने मांगा कि मुझे आधा जान से मार दो, मतलब इसका डबल, लखन को पूरा जान से मार दो, इसलिए लखन मर जाता है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। आपकी बहन और आपकी मां दो शेरों के बीच में फंस गई है। ये वाला शेर अफ्रीका का सबसे खूंखार शेर है। इसने 2 महीने से कुछ नहीं खाया हुआ है, तो ये देखते से किसी को भी कच्चा चबा जाएगा। ये वाला शेर भारत का खूंखार शेर है। इसने भी कई दिनों से कुछ नहीं खाया है। जो इसके सामने आ जाएगा उसका कचूमर बन जाएगा। आपके पास एक बंदूक है, लेकिन उसमें बस एक गोली है। तो अब आप बताएं, आप क्या करेंगे, किसे बचाएंगे, कैसे बचाएंगे? आपका आंसर कमेंट कीजिए।
सिंपल है, अफ्रीका के शेर ने 2 महीने से कुछ नहीं खाया है, मतलब वो जिंदा नहीं बचेगा। तो आप सीधे अपने बंदूक की गोली ये वाले शेर पे चला दीजिए तो दोनों बच जाएंगे। और हाँ, the 4 digit code game download जरूर कीजिए। मैंने आप लोगों के लिए 120 डोर बनाए हैं, तो आपको बहुत मजा आएगा सॉल्व करने में। मुझे कमेंट में बताएं आपने कितने डोर सॉल्व किए। और हाँ, गेम को 5 स्टार जरूर दे। Thank you.